Hello everyone, RAS interview की Preparation करने वाले आप सभी लोगों से मैं एक बात कहना चाहूँगी। आप दो स्टेजेस पार करके यहाँ तक पहुँच चुके हैं, तो अब धैर्य रखें और पूरे डिटर्मिनेशन के साथ interview की तैयारी करें। एक कविता आप सभी ने सुनी होगी, जब नाव जल में छोड़ दी, तूफान ही में मोड़ दी, दे दी चुनौती सिंधु को, फिर धार क्या मझधार क्या। चुनौतियों से ना डरें, प्रैक्टिस करते रहें और पूरे जोश के साथ Preparation करें, सफलता आपको निश्चित ही मिलेगी। ये स्टेज बहुत इंपॉर्टेंट है, लापरवाही ना करें। हमारा पहला क्वेश्चन एक केस स्टडी है। आपके संसदीय क्षेत्र में प्राय एक आपराधिक छवि के नेता का निर्वाचन बार-बार होता है। आप इस तथ्य से अवगत भी हैं कि वह चुनाव जीतने के लिए नैतिक एवं अनैतिक साधनों का उपयोग करता है। संसदीय क्षेत्र की जनता भी उसे पसंद नहीं करती। आप इस संदर्भ में क्या कर सकते हैं? निर्वाण, निर्वाचन प्रणाली में कुछ खामियाँ हैं। चुनाव सुधार आयोग की स्थापना की गई है, उसके बारे में देखें और साथ ही लोकपाल व लोकायुक्त के बारे में देखें। राजस्थान में लोकायुक्त कब बनाया गया था, लोकायुक्त के क्या पावर्स हैं, वो सब देख लें। हिमालयाज, हिमालयाज इंडिया में कहाँ से कहाँ तक एक्सटेंड करते हैं, इसकी कितनी ब्रांचेस है, हिमालयाज की क्या इम्पोर्टेंस है। Himalayas day by day destruct हो रहे हैं, आए दिन न्यूज़पेपर में इसके बारे में लिखा हुआ रहता है। तो इसके डिस्ट्रक्शन के क्या कॉजेज़ हैं और क्या मेजर्स इमीडिएटली लेने चाहिए ताकि हिमालयाज को बचाया जा सके और प्राकृतिक संतुलन ना बिगड़े। Rajasthan is always linked with the word royal. Rajasthan के लिए रॉयल वर्ड यूज़ किया जाना कितना एप्ट है और अभी के सिनेरियो में ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी में इसकी क्या सिग्निफिकेंस है। The next question is, what does nature teach you? Why is it important to conserve nature? बहुत ही बेसिक क्वेश्चन है, बस क्वेश्चन के words बदल दिए जाते हैं, अदरवाइज ये बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है। नेचर से आप क्या सीखते हैं और नेचर को बचाना क्यों महत्वपूर्ण है, हम सभी जानते हैं, लेकिन आप लिख के तैयार करेंगे तो इसका आंसर आराम से दे पाएँगे। चैनल पे गेट इंस्पायर्ड प्लेलिस्ट में हमने लर्निंग्स फ्रॉम नेचर करके एक पोएम है, आप चाहें तो उसे पढ़ सकते हैं। Rajasthan, Rajasthan is called a museum of minerals. Why? Rajasthan को खनिजों का अजायब घर क्यों कहा जाता है? कुछ ऐ-, ऐसे मिनरल्स के नाम बताइए जिसमें राजस्थान की मोनोपोली है। मिनरल रिसोर्सेज का राजस्थान में कितना स्कोप है?
नेशनल ड्रामा अकेडमी, हाल ही में परेश रावल को इसका चेयरमैन बनाया गया है, इसके बारे में देख लें। परेश रावल को पद्मश्री भी नवाजा गया था 2014 में। राजस्थान के तीन फोक ड्रामास का नाम बताइए, उनसे जुड़े आर्टिस्ट बताइए। आपकी लोकेलिटी, आपकी नेटिव एरिया से जुड़ा कोई फोक ड्रामा है या कोई आर्टिस्ट हैं तो उनके बारे में ध्यान रखिए। अब एक बहुत ही simple question, suggest some measures to check unemployment. बेरोजगारी की समस्या से मुक्ति के लिए कुछ उपाय सुझाइए। बेसिक क्वेश्चन है, आंसर भी बहुत बेसिक होगा। Which is the only company in the country to achieve 200 Arab dollars market cap? हाल ही में रिलायंस ने 200 अरब डॉलर्स मार्केट कैप अचीव किया है, उसके बारे में देख लें। और उसी के साथ मार्केट कैप क्या होती है या स्टॉक मार्केट से रिलेटेड जो सिंपल टर्म्स होते हैं वो सब देख लें। सेंसेक्स, निफ्टी, ये सब ध्यान में रखें। स्पेशली अगर आपका इकोनॉमी का बैकग्राउंड है तो आपको ये डेफिनेटली आने चाहिए। Illegal mining is a problem in Rajasthan. कुछ दिन पहले और अभी कुछ समय से न्यूज़पेपर में ये चल रहा है कि जो जिप्सम के अवैध खनन के कारण बॉर्डर एरिया पूरी डिस्ट्रक्ट हो गई है, तो बीएसएफ जो है वो बॉर्डर्स तक पहुँचने में बहुत मुश्किल हो रही है बीएसएफ को पहुँचने में। तो इलीगल माइनिंग राजस्थान में एक मेजर प्रॉब्लम है। उस, इसके, इसको चेक करने के लिए क्या उपाय किए जाने चाहिए और इसके क्या-क्या दुष्प्रभाव हैं ये भी देख लें। प्रीपेड इलेक्ट्रिसिटी, प्रीपेड इलेक्ट्रिसिटी के बारे में आप क्या जानते हैं, इसके क्या बेनिफिट्स होंगे और इसकी क्या लिमिटेशंस होंगी। यूएसए में प्रेसिडेंशियल इलेक्शंस होने वाले हैं। भारत और यूएस के संबंध और भारत पे यूएस के प्रेसिडेंशियल इलेक्शंस का क्या प्रभाव पड़ता है, ये हम इंटरनेशनल रिलेशंस में मेंस में पढ़ते हैं। एक बार इसको रिवाइज ज़रूर कर लीजिएगा क्योंकि अभी करंट का ये मुद्दा है। नेम थ्री सोशल प्रॉब्लम्स, बहुत ही बेसिक क्वेश्चंस है। तीन सोशल प्रॉब्लम्स बताइए और साथ ही उनके, उनको चेक करने के मेजर्स भी ध्यान में रखिए। श्राद्ध का क्या महत्व है, क्या सिग्निफिकेंस है, ये कब सेलिब्रेट किया जाता है, हिंदी तिथि देख लें इसकी। और पहले भी एक प्रैक्टिस सेट में मैंने जिक्र किया था कि इस बार श्राद्ध के जस्ट बाद नवरात्र नहीं आएँगे, एक महीने बाद आएँगे। इसका क्या कारण है, क्योंकि इस बार एक अधिक मास है। अधिक मास क्या होता है, ये कितने सालों में आता है, ये सब देख लें। और इस बार कौन सा महीना अधिक है वो भी देख लें। श्राद्ध कब बनाया, मनाया जाता है, सांझी क्या होती है और एक ऐसी कौन सी जगह है इंडिया में जहाँ पे माता का श्राद्ध बनाया जाता है। ये गुजरात में एक जगह है, the only place where mother shraddh of a mother is organised.
Name three animal fairs of Rajasthan. Again it is a very basic question. Pre mains दोनों में आपने पढ़ा है। आपकी एरिया का स्पेशली कोई है तो आपको पता होना चाहिए कब ऑर्गेनाइज होता है, वो पता होना चाहिए। यूजुअली ये हिंदी तिथियों के हिसाब से ऑर्गेनाइज होते हैं, तो वो भी देख लें। एनिमल फेयर्स की क्या सिग्निफिकेंस है, इनका क्या महत्व है, इनसे इकोनॉमी पे क्या इम्पैक्ट पड़ता है। ज़ीरो वेस्ट, ज़ीरो वेस्ट से आप क्या समझते हैं और इसे रियल लाइफ में अप्लाई करने, करना किस हद तक पॉसिबल है और इसे रियल लाइफ में कैसे अप्लाई किया जा सकता है। वर्क फ्रॉम होम, अभी लॉकडाउन के होते ही वर्क फ्रॉम होम का सिस्टम ज़्यादा चल पड़ा है, पर न्यूज़पेपर में मैंने कई जगह पे पढ़ा है कि विमेन को वर्क फ्रॉम होम में थोड़ी ज़्यादा प्रॉब्लम्स उठानी पड़ रही है। तो सिर्फ विमेन पे ही नहीं, वर्क फ्रॉम होम के क्या इम्प्लीकेशंस है, इसके क्या प्रभाव पड़ रहे हैं और ये कहाँ तक कारगर साबित होगा, वो सब आप देख लें। Importance of sports in life, अगर आपकी हॉबी स्पोर्ट्स से रिलेटेड है तो डेफिनेटली ये एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है, अदरवाइज भी ये जनरल क्वेश्चन है। राजस्थान में स्पोर्ट्स के डेवलपमेंट के लिए क्या प्रयास किए जा रहे हैं या और क्या प्रयास किए जाने चाहिए, वो सब देख लें। What is referred to as the fourth pillar of democracy? Democracy का चौथा पिलर, चौथा स्तंभ क्या है? प्रेस फ्रीडम इंडेक्स में इंडिया की क्या रैंक रहती है, ये भी, अ, नया मुद-, करंट में ही रहा है इंडेक्स, तो आप उसे देख लें। फ्रीडम ऑफ स्पीच क्या है, कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोविजंस क्या हैं इसके, मैग्सेसे अवार्ड के बारे में आप क्या जानते हैं। How many parliamentary constituencies are there in your district, ये मैं कई बार, अ, इस पे डिस्कशन कर चुकी हूँ कि एम पीज, एम एल एज कितनी कॉन्स्टिट्यूएंसीज हैं, आप कौन सी कॉन्स्टिट्यूएंसी से हैं, ये सब आपको ध्यान में रखना है। बिना फंबल किए इसका आंसर आपको आना चाहिए। What is judicial review? Judicial review क्या है, इसकी क्या इंपॉर्टेंस है? 2018 वाले मेंस में भी इस पे एक क्वेश्चन था। Judicial review versus judicial activism, ये भी देख लें, मेंस के कोर्स में से ही है, पॉलिटी का इंपॉर्टेंट टॉपिक है। आप पीपीपी से क्या समझते हैं? पीपीपी के दो फुल फॉर्म होते हैं, एक तो परचेजिंग पावर पैरिटी जिससे जीडीपी से रिलेशन है, वो भी देख लें। यहाँ पे हमने पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप की बात की है, इसके क्या एडवांटेजेस हैं, राजस्थान में पीपीपी के लिए क्या प्रयास किए गए हैं, कुछ पीपीपी प्रोजेक्ट्स के नाम बताइए। अगला क्वेश्चन है रोपवेज इन राजस्थान। राजस्थान में कौन-कौन से रोपवे हैं और टूरिज्म डेवलपमेंट के लिए इनोवेशंस के बारे में बताइए, कुछ नया मेजर सजेस्ट कीजिए या टूरिज्म डेवलपमेंट के लिए क्या किया जाना चाहिए।
नाइट टूरिज्म से आप क्या समझते हैं और राजस्थान में ये कहाँ कहाँ हो रहा है? हमारा अगला क्वेश्चन है F D I and F P I. F D I से आप क्या समझते हैं? एफ डी I यानी फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट का क्या महत्व है? अगला क्वेश्चन है लिटरेरी कंट्रीब्यूशन ऑफ लोक डेटीज। जो लोक देवी व लोक देवता हुए थे उनके क्या-क्या कंट्रीब्यूशंस थे और उसी के साथ उनके लिटरेरी कंट्रीब्यूशंस क्या थे, यानी साहित्य के फील्ड में उन्होंने क्या कंट्रीब्यूट किया, उनके द्वारा लिखी हुई books. Why do you think they became so popular among the masses? जनसाधारण में वे काफ़ी पॉपुलर हुए, उसके क्या कारण थे? लिटरेरी कंट्रीब्यूशन से रिलेटेड आप इसका एक पॉइंट दे सकते हैं कि वो रीजनल लैंग्वेजेस में प्रीच करते थे, इसलिए लोग उनसे ज़्यादा कनेक्ट कर पाते थे। लास्ट क्वेश्चन एक और केस स्टडी है। आपको जानकारी मिली है कि आपके पड़ोसी की पत्नी गर्भवती है। उनको ज्ञात हुआ है कि गर्भ में पल रहा बच्चा एक लड़की है। अपनी पत्नी का गर्भपात कराने का उन्होंने निश्चय किया है। इस विषय स्थिति में आप क्या करेंगे? ये एक सामाजिक समस्या है और सामाजिक अपराध दो दो हैं इसमें, एक तो जांच करवाना और ऊपर से हत्या का सोचना। आपको उनको समझाना होगा, अवेयरनेस सबसे ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है हर प्रॉब्लम के सोल्यूशन के लिए। लड़कियां और लड़कियों में, लड़के और लड़कियों में भेद ना करें। लड़कियां अगर आत्मनिर्भर बन जाती हैं तो दहेज वाली जो प्रॉब्लम है वो भी नहीं होगी। ये सब उन्हें समझाएं और इसी लाइन पे आप अपना आंसर तैयार करें। इसी के साथ आज का questionnaire ख़त्म होता है। लगभग 250 क्वेश्चंस हम कवर कर चुके हैं। अब तक आपको बेसिक आइडिया अच्छे से मिल गया होगा कि interview की Preparation कैसे करनी है। अपनी हॉबी, अपने जॉब और अपनी नेटिव प्लेस पे अच्छे से ध्यान दें। आपके पास काफ़ी समय है, बिल्कुल भी लापरवाही ना करें। Interview का एक एक मार्क्स, मैं कई बार कह चुकी हूँ ये पहले भी कि interview का एक एक मार्क्स बहुत इंपॉर्टेंट होता है, इसलिए तैयारी करते रहें। कल से हम ऑल्टरनेट डे पे ये, आ, सी-, series को जारी रखेंगे। खुश रहिए, अच्छे लोगों का साथ कीजिए, तैयारी करते रहिए। Thank you.